गुड मॉनिंग दोस्तों और प्यारे किसान साथे हो दिली फ्रेस मार्किट में आप सभी का स्वागत है चार तारीक दिन सुकरबार के सपूर मंडी दोस्तों अभी मोजुद हूँ प्याज मंडी में अब लाइब तस वीडियो में देख सकते हो इस समय किस तरह का विक्री है और दोस्तों आप से भी को बता दूँ इस सामने बिल्डिंग देख रहे हो इस दर भी आलू प्याज विक्ता है और इस साइड नीचे के साइड भी आलू प्याज विक्ता है बाग कि एक बार quality दिखा देता हूं दोस्तों सरके पास किस तरह का quality आया हुआ है और दोस्तों सबसे ज़्यादा सरका काम नासिक और पूने से है महराष्ट में नासिक और पूने से है आजाता है और इनका जो है लस्टन का भी काम है बाकि आप से भी को जो है वीडियो के माद दिम से कॉल्टी दिखा दे रहा हूं आपको कुछ समझ में आ जाएगा जी किस तरह का क्वाल्टी क्या भाव भी करा है मंडी में और दोस्तों जिस तरह से जो है एक तारीक के बाद रेटों में तेजी देखने को मिला है जानकारी लेने का कोशिस करेंगे अभी जो है और भी तेजी बना वा रहेगा या फिर यह तेजी जो है इस्टेवल हो जाएगा या फिर और भी एका थपते में और भी तेज देखने को मिलेगा बजार सर जी आज का रिपोर्ट दीजिया जी आज कितना अराइवल है अपने मंडी में और इस समय जो है किस-किस राज्य का माल देखने को मिला सर भाईया मेरे पे पूला का है मंडी के अंदर में की गाड़ी है बाकी MP का करेब नो तरश लाना है अच्छी क्वाल्टी के माल जो है 35 से नीचे तो हई नहीं अच्छी जो इस तरह का क्वाल्टी है सर इस तरह का जो प्याज है यह हाई एस उचे में जो लाट भीका है सर वो कहां तक भीका है अच्छी तो सर इस हपते के अंदर जो है आप जो बता रहे हैं 40 रुपे का भाव देखने को मिलेगा तो इस हपते के अंदर ही अंदर मिलेगा इस तरह का क्वाल्टी में या फिर इस हपते के बाद मिलेगा सर पैठी से लेकर के 40 रुपे एक बजार चलता रहेगा तो सर इस मेने के एंड होते होते क्या 50 रुपे को टच कर सकता है प्याज जी और सर इसमें अगर देखा जाए जो पूना और नासिक का प्याज है मंडियों में किस रफ्तार से आ रहा है कुछ आडायवल कम हो गया दिल प्याज हो रहा है नासिक के अंदर मंडियों में 30 रुपे से लेकर 35 रुपे किलों का अंधा धुंद खरदारी चल लेए अच्छा जी अच्छा जी एंपी कमाल बिल्ली के अंदर में थोड़ा बहुत तभाई मचाय हुआ है लेकिन ओभी अधी क्रेंट में है मेरे ख्याल स प्याज है अच्छा जी लेकिन और मेरे खाल से यह कप्टे का खेल है एक हफ्ते के बाद जी खतम हो जाएगा अलबर चलेगा थोड़ा बहुत तो अपने हिसाब से चलेगा मामला खराब होगा अलबर का और जो यह महाराख के प्याज है पूना का नासिका इसका कहानी साउथ में जा रहा है दिल्लियों के अंदर जो है कम आ रहा है माल तो जो रेट पीछे भीकर है सर वही डेट जो है दिल्ली मंडी के अंदर भी लगबग देखने को मिला आजातपूर में भी जो है जो रेट नाशिक में है या पूने में है उसी भाव जो है एक रूपे थोड़ी मजबूरी है इसलिए चलाना पड़ रहा है ने तो गुंजाइश नहीं है पेल्खूल 35, 36, 37 तक भी जती हैं लेकिन चलाना पड़ रहा है ठीशा प्रिसरा मोखाना पड़ता है पैसे अपने आपको भी देखना पड़ता है दोखाना घ्रांकों भी ईक में बड़ता हैं तो बैसा था चाली सरवेगलों को जा रहा है इस से कम कर तो ही नहीं अच्छा जी और आना वाला टाइम में तो 50 सरवेगलों को पक्का गिरंटी है वह भी एक हपता 15 दिन के अंदर अच्छा जी और सर इस समय अगर देखा जाए जैसे कि अपना जो है बिहार में भी जाता है प्याज बाद अपक किया अगर बात करें राजिस्तान वाले प्याज का राजिस्तान का प्याजि इस मंडी में फिलाल आ रहा है या फिर अब भी भोड देखर है उनकी किस्मत बदल गई अब राजाश्तान आने वाला 15 दिन के अंदर अंदर में लग रहा 25 रुपा किलो तक दिख जाएगा फिलाल 15 से लिएके 20, 22, 24, 25 तक दिख रहा है और इसी रेंज में प्याज रहसान के इज़त से दिख जाएगा प्याज चलो सर किसान भाईयों को भी चांस मिलना चाहिए और ऐसा भी देखने को मिलता है जब प्याज में तेजी पकरता है जब रफ्तार पकरने लगता है तो अच्छे अच्छे लोग जो है सर इसके पीछे भागने लगते हैं और जब डाउन होता है तो इसके पीछे कोई नहीं भागता जी अध्य को झतलुन शोट यह वहाद पर्लों पिछ किमने हमेदा ऩो नवा करा धुर कि अध्येश को चनलुन को यह संविक। अन्यूदी प्याज में ट्रत टंजा कंचा नहीं वह भीक गाइश आ जो अलवड का पियाज विभी जो तयार हो रहा है कि देंगा गयतुे अ और जो पिछेती प्याज है उनका क्या भाव चलेगा मंडियों के अंदर? भाईया फिलाल तो चार सुरुबा मन से लेगे बारेस सुरुबा मन तक आज के रिपोर्ट है अलवर का तो मतलब जितने भी किसान भाई है इस बार जो जो है अलवर में प्याज लगाया है तो उमीद है कि जो मतलब मेना डेर मेना जो उनको रेट अच्छा मिल सकते है प्याज को अच्छा बढ़िया बिखेगा बढ़िया बिखेगा पेल्गूल टेंसन ना ले ना वहां पे खेतों में और ना ही मंडियों में अचा जी मतलब सबसे पहले जो है gradingu बनाना जरूर है अगा अगर grade बना करके लाता हैं तो भावलेने का पूरा पूरा चक्राश था प्याज के आगे पीछे कोई टेंसन नहीं है अच्छा जी और सर अगर बात करें जैसे कि महाराष्ट वाले प्याज का तो महाराष्ट में भी बुवाई स्टार्ट हो चुका है या फिर अभी सर बांकी है अभी कुछ दिन चला है पंदर दिन पहले बुवाई भी हो गया और कि महारष्ट वाले प्याज 15 वाले प्याज से लेकर सुर्य हो जागा 15 के आना सब प्याज एक साथ यहाँ- россий माहराष्ट में बहुत सारे जगार आ। सब प्याज एक साथ निगलेगा पंदर दिसम्बर के बाद पहला फसल थोड़ा बहुत खराब हो गया है लेकिन पंदर दिसम्बर के बाद जितनी अच्छी च्छी क्वार्टी है सब आना सुरू हो जागा मंडियों के अंदर अगर वहीं बात करें नैफिट वाले प्याज का तो नैफिट का इस समय बजार के किस तरह का चल लाते दस परसंट पंदरे परसंट और रहा गया आज के डेट में नैफिट विका 22 रुपा से लेका 28 रुपा जिलो तक अच्छी और MP का जो है सूपर क्वाल्टी वह किस तरह का बजार देखने को मिले आए अच्छा जी अपने पास लस्तन किस राज्य का और क्या बाव भिखा जी बार से लेकर के 25 रुपे का बजार चला जी एक बार से अपना आरेट नमर और कोंटेक नमर बसा देजिए 347 और कंपानी अले ट्रेडर्स एकासी अठाक्तर शोला चप्वी से गाए ओके जी शुक्रिया जी जी झालगे